दोस्तों नमस्कार, यह पौधा आप देख रहे हैं, इस पौधे का नाम है harsingar का पौधा। इसका नाम बहुत सारा इंग्लिश में जो है इसका नाइट जास्मिन बोला जाता है नाम, और इसका एक और नाम और है पारिजात। दोस्तों इसका जितना ही नाम है उतना ही इसका बहुत ही गुण होता है और यह एक मेडिसिनल भी plant है, क्योंकि इसका लोग काढ़ा बना करके पीते हैं। और हम आपको इसके बारे में आज बताएंगे कि हम किस तरीके से अपने पौधे को केयर करते हैं जिससे कि इसमें बहुत सारा फूल आता है। और जब फूल आता है तो इसका एक दिन भी ब्रेक नहीं होता दोस्तों, फूल देते ही जाता है यह पौधा। इसको आप देख सकते हैं यहाँ पर आप इसका जो कली देख रहे हैं, जितना भी कली है इसमें सभी में ही फूल होगा। और डेली इस पौधे के अंदर में कम से कम 30-40 फूल आता है दोस्तों। हम इसे हम लेकर के हम खुद पूजा करते हैं। और इस पौधे में होता क्या है, आपको शाम को फूल फुला जाएगा 7 से 8 बजे के अंदर में, और आप सुबह उठ कर के देखेंगे तो समूचा फूल जो है नीचे पड़ा हुआ है। तो दोस्तों इस पौधा का ये हिसाब है, फूल रात में आपको गिर जाएगा नीचे और सुबह में आप देखेंगे कि फूल नीचे गिरा हुआ है। और इसके अंदर में खुशबू बहुत होता है इस फूल के अंदर। और दूसरा बात आपको बता दें, इसमें इस पौधे को लाए थे तो बहुत ही छोटा था, तो हम यहाँ से इसको कट किए। लगभग इसका उम्र 2 साल हुआ अभी। तो दोस्तों 2 साल होने के बाद अभी आप देख सकते हैं कितना बड़ा हुआ। और हम इस 2021 के जुलाई महीना में हम इसको कट किए थे, यहाँ से जहाँ से हम आपको दिखा रहे हैं। तो होता क्या है, आप यदि पौधा को छोड़ देंगे तो वो लंबा होते चला जाएगा। तो उसको क्या करना है, जब देखिए कि फूल इसका ब्रेक हो गया, गर्म का मौसम आ गया और बारिश होने वाला है, तो ठीक उसके पहले आप इसको अपना हिसाब से देख करके 1 फुट या 1.5 फुट हाइट देख करके उसको कट कर दीजिए, मोटा वाला भाग को। ये गाछ कुछ मरेगा नहीं, कुछ भी नहीं होगा। और दोस्तों इसका हमारा वीडियो है, जिस समय हम इसको कट किए थे तो उसमें हम वीडियो में दिए हुए हैं कि हम अपने parijaat plant को किस तरीके से घना बनाएं, तो वीडियो में आप देख सकते हैं। और यहाँ पर हम एक ठो एयर लेयरिंग बनाए हैं पौधा का, तो हो जाएगा तो हम इसको लगा देंगे, दूसरा जगह मेरा नया पौधा हो जाएगा। और यहाँ पर हम आपको इसके फर्टिलाइज़र के बारे में बताएंगे, फर्टिलाइज़र भी क्या क्या इसके अंदर में पड़ता है, खाद क्या पड़ता है। दोस्तों प्रत्येक ब्रांच में आप देखेंगे इसमें फूल आया हुआ है और कली आया हुआ है, और डेली ही यह पौधा फूल देता है। तो दोस्तों इसको यदि आप मिट्टी में लगा रहे हैं तो मिट्टी में तो बहुत ही अच्छा यह फूल देता है, और एक अमरूद का जो होता है पौधा उतना बड़ा होगा और उसमें भी बहुत सारा फूल आएगा। तो आपको यदि गमला में रखना है तो आप इसको बारह से चौदह इंच के गमले में लगाइए तो वहाँ पर आपको यह बहुत ही अच्छा चलेगा और फूल भी अच्छा देगा और इसको आप देख रेख भी सही ढंग से करने सकेंगे। तो दोस्तों, इसके अंदर हम कुछ गोबर का जो खाद होता है उसको भी दिए हुए हैं और गोबर के अलावा हम इसमें क्या फर्टिलाइज़र देंगे उसको हम आपको यहाँ पर दिखाएंगे, जिससे कि इसके अंदर फूल बहुत सारा आएगा। और जब तक फूल आ रहा है तब तक आप सिर्फ महीना में एक बार देंगे यह फर्टिलाइज़र, तो आपका पौधा बिल्कुल ही फूल देते चलेगा, बीच में यह ब्रेक नहीं करेगा। दोस्तों, इसमें होता क्या है, कभी-कभी लग जाता है इसके अंदर इंसेक्ट लगता है, तो उसके लिए भी हम लोग को कुछ दवा देना पड़ता है, कुछ मेडिसिन देने पड़ता है। तो इसके लिए आपके पास यदि नीम ऑयल है तो उसको आप देंगे तो वो भी हट जाएगा। कोई भी फंगस हो या कोई कीड़ा इसे आपको नज़र से दिखाई दे रहा है तो वो मर जाएगा या हट जाएगा। तो ये काम करना है आपको, नीम ऑयल आपको कम से कम पंद्रह बीस दिन में एक बार मार देना है, पाँच मिलीग्राम एक लीटर पानी में मिला करके और उसमें थोड़ा सा हैंड वाश मिला करके मिल दे देना है। तो दोस्तों, आइए हम आपको यहाँ पर कौन सा हम फर्टिलाइज़र दे रहे हैं उसके बारे में हम आपको बोलें, और कुछ कंपोस्ट है। तो हम जो कंपोस्ट लिए हैं इसका नाम है वर्मी कंपोस्ट, जो कि वर्म द्वारा तैयारी किया जाता है। दोस्तों, बहुत ही अच्छा यह कंपोस्ट होता है। अभी के समय में हमारा जो गोबर होता है तो गोबर से भी कहीं यह अच्छा माना जाता है खाद। तो दोस्तों, इसको देने से लाभ क्या होता है, आपका कोई भी पौधा में आप इसको दे रहे हैं तो आपका पौधा का जो मिट्टी का जो नमी है उसको ये बनाए रखेगा। और आप एक दिन पानी नहीं भी दे रहे हैं, भूल जा रहे हैं मिस्टेक से, तो इसमें ये थोड़ा आपको ये पानी जो है थोड़ा होल्ड करके रखता है, मतलब आपको पौधे को पानी उतना देगा जितने का पौधा आपका बचेगा। और साथ में यह बहुत ही सारा इसके अंदर पोषक तत्व ही पाया जाता है plant के लिए आपका। तो दोस्तों, इसको कम से कम एक पौधे के अंदर में यदि आप दे रहे हैं, दस इंच का पौधा है तो उसमें कम से कम सौ ग्राम दीजिए, महीने में एक बार दीजिए। सौ ग्राम नहीं है तो कम से कम पचास से साठ ग्राम दीजिए तो भी काम आपका होगा। और इसके अलावा इसके अंदर जो कुछ और भी जो फर्टिलाइज़र है जो फूल लाने में सहायक होता है आपका, उसका ब्रांच जो है मजबूत रखेगा plant का आपका, और फूल का जो रंग होगा उससे भी अच्छा होगा। तो दोस्तों, इसके बारे में हम आपको बताएंगे। यहाँ पर आप जो वाइट वाला देख रहे हैं यह सिंगल सुपर फॉस्फेट है दोस्तों, इसको भी देना बहुत ज़रूरी रहता है। और यहाँ पर जो पोटास देख रहे हैं, जो लाल वाला पोटास होता है उसको हम लिए हैं। तो ये सब चीज़ ज़्यादा नहीं देने पड़ता, आप महीना में एक बार ही दे रहे हैं। चाय वाला जो चम्मच होता है उससे आप एक चम्मच देंगे, छोटा चम्मच से एक चम्मच पोटास लेना है, छोटा चम्मच से एक चम्मच। और इसके बीच में जो है सरसों का खली है, जिसको मस्टर्ड केक बोला जाता है। तो दोस्तों, सरसों का खली भी ज़्यादा नहीं देना होता है, इसको भी एक से डेढ़ चम्मच दीजिए।
और यहाँ पर एक खाद और है जो देख रहे हैं, वो वाला दोस्तों नीम का जो खली होता है, वो नीम का खली है। इसको देने से होता क्या है, आपके पौधे के अंदर में यदि ज़्यादा केंचुआ हो रहा है तो वो चीज़ में बहुत ही कम होगा और उसका केंचुआ का जो बाई चांस जो अंडा होगा वो भी नहीं होगा, बहुत कम होगा, तो उससे आपका पौधा बचेगा। ज़रूरत से ज़्यादा यदि केंचुआ आपके पौधे में होगा तो वो क्या होगा, आपका पौधा का रस वो टानने शुरू कर देगा। तो इसलिए उसको जहाँ कंपोस्ट तैयार किया जाता है वहाँ पर वो अपना सही काम करता है, किंतु आपके पौधे के अंदर में रहेगा तो थोड़ा नुकसान करेगा। तो दोस्तों यही वाला हम आपको बात बता रहे थे यहाँ पर कि हमको क्या क्या चीज़ देना हमारे पौधे के अंदर में बहुत ही ज़रूरी होता है। हम जो पोटास लिए, पोटास भी बहुत ज़रूरी चीज़ होता है, फूल के लिए बहुत ज़रूरी होता है। सरसों का खली जो होता है आपको ठंडा के मौसम में नवंबर महीना से लेकर के आप मार्च महीना पर देंगे, कोई भी पौधा में आप दे रहे हैं सीजन flower में, या जो सालों भर फूल होता है उसमें भी आप दे सकते हैं, तो उसमें भी ये बहुत ही अच्छा काम करता है। तो दोस्तों यहाँ पर नीम का खली के बारे में आपको बता दिया, नीम का खली बहुत ही अच्छा चीज़ होता है। आपका मिट्टी के अंदर में ऐसा कुछ खराबी है तो उसको ठीक करेगा। और दोस्तों कंपोस्ट भी बहुत ही ज़रूरी होता है। आप यदि कंपोस्ट नहीं दे रहे हैं अपने पौधे में और सिर्फ आप फर्टिलाइज़र दे रहे हैं तो काम आपका नहीं होगा और आपका फूल अच्छा से नहीं देगा पौधा। तो कंपोस्ट भी बहुत ही ज़रूरी होता है। आप अपना पौधा जब भी बैठाएं कोई भी नया पौधा तो उसमें कंपोस्ट तो मिलाना ही पड़ता है, बिना कंपोस्ट मिलाए कोई भी पौधा सही से नहीं चलेगा और उसका ग्रोथ भी सही से नहीं होगा। तो दोस्तों हम आपको यहाँ पर बता दें, इसके लिए सूरज के रोशनी बहुत ही ज़रूरी होता है। आप इसको शेड एरिया में कभी नहीं लगाएं, नहीं तो इसका फूल आपको होगा ही नहीं। कम से कम पाँच से छः घंटा यदि इसके ऊपर सूरज की रोशनी लग रहा है तो ये पौधा आपका बहुत ही अच्छा फूल देगा और बहुत ही अच्छा चलेगा। दोस्तों आप देख सकते हैं इसको हम रात के समय में इसको वीडियो किए हैं, मतलब रात में ही इसका फूल इस तरीके से खुलना दिखाई देता है। और हम जो वीडियो किए थे उस समय साढ़े तीन से चार के लगभग समय हो रहा था दिन का, तो उस समय में इसका फूल खुला हुआ नहीं था, इसलिए हम उसको फूल को आपको दिखाने नहीं सके, कल ही था इसके अंदर। तो आप यहाँ पर आप देख सकते हैं कि इसके अंदर फूल अभी खुला हुआ है। और होगा क्या, इसको जब समूचा रात चला जाएगा, आप देखेंगे तीन से चार बज गया, भोर हो गया, तो ये पूरा फूल नीचे चला आएगा, अपने आप पड़ जाएगा, इसको तोड़ने भी नहीं पड़ता है। तो दोस्तों इस फूल का यही वाला तरीका है। और एक चीज़ हम आपको और भी बताएंगे कि किस समय में यह फूल नहीं पड़ता है। जिस समय में देखिएगा टेम्परेचर जब ठंडा की तरफ बढ़ने लगता है, यानी कि दस डिग्री कम से कम रात में होने लगता है तापमान, दस, दस या नौ आठ, तो उस समय इसको मतलब फूल का झरना बहुत ही कम हो जाता है, नहीं झड़ता है, सुबह तक ही फूल रहता है। वो चीज़ हम अभी देखें, हमारे एरिया में अभी ठंडा पड़ चुका है, तो वो चीज़ हम आपको यहाँ पर दिखाएंगे। मेरा पौधा के अंदर में सुबह के टाइम में फूल पूरा ही है।
तो दोस्तों ये वाला आप यहाँ पर फूल इसको देख सकते हैं रात के समय में किस तरीके से फूल खुला हुआ है। और इसका फूल तो खुशबू वाला होता ही है, बहुत ही अच्छा खुशबू इसका आता है। दोस्तों सुबह का भी सात बज चुका है, सात साढ़े सात बज चुका है और इस पौधे के ऊपर आप फूल देख सकते हैं, फूल अभी भी बरकरार है, अभी भी रुका हुआ है। तो इसके पीछे क्या कारण है उसको हम आपको बोल दें। आप देखेंगे जिस समय में ठंड बहुत ही ज़्यादा बढ़ गया और टेम्परेचर दस डिग्री के कम होने लगा, दस डिग्री से कम होने लगा, रात को नौ डिग्री हो गया, आठ डिग्री हो गया, ऐसे कुछ हो गया, तो उस समय दोस्तों आप देखेंगे इसका फूल जो है झड़ेगा नहीं। और दोस्तों हम इसको बोल दें, हमारा गमला जो है इसके पहले मिट्टी में था और ये फूट गया, हवा चला और हवा चलने के बाद में फूट गया। तो हम आपका इसको रिपोर्ट कम से कम पंद्रह दिन के अंदर का रिपोर्ट तैयार किए हुए हैं अपने पौधे को। तो दोस्तों पौधा जो है गमला फूटने के बाद हम उसको टीना का डब्बा है उसमें हम डाल दिए, तो हमारा पौधा फिर भी ठीक हो गया और ये सही ही है और ठीक ढंग से चल रहा है, कोई दिक्कत नहीं है इसके अंदर में। और इसका जो फूल का जो पकड़ बन जाता है मौसम के ठंडा के में जो पड़ता है उस वजह से। और जिस समय में टेम्परेचर देखिएगा दस से मतलब कि आपको ज़्यादा है रात को, तो ये फूल जो है आसानी से झड़ जाता है और इसके ऊपर रहता नहीं है। तो दोस्तों इसका जो ब्रांच है हम उसको हिलाकर भी आपको दिखाएंगे। अभी यहाँ पर आप फूल देखिए, तो हिलाने के बावजूद भी यह नहीं गिरता है। दोस्तों आप देख सकते हैं हम इसको ब्रांच को हिला रहे हैं, इतना ज़ोर से ही जो ज़ोर ज़ोर से हिलाने के बाद भी इसका फूल नहीं गिर रहा है। तो होता क्या है, टेम्परेचर कम होने से ये जो इसका फूल का जो डंठल है वो यह मजबूती से पकड़ लेता है, मतलब सिकुड़ जाता है, तो इस वजह से वो फिर फूल हमारा नीचे पड़ता नहीं है। तो दोस्तों हमको उम्मीद है इसके बारे में आपको, इस पौधे के बारे में और इस फ्लावर्स के बारे में आपको अच्छा से समझ में आ चुका होगा।